प्यारे बंधुओं, मैं अपने इस वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ बेल्ट स्क्रैपर के बारे में। बैलून टाइप का ये बेल्ट स्क्रैपर है। बैलून टाइप एक्चुअली मेरा ही नाम दिया हुआ है आ, क्योंकि हमने कुछ इनोवेटिव आइडिया के साथ इसको डेवलप किया था और जो है इसका नाम सभी दोस्तों के सलाह से बैलून टाइप रख दिया गया है। बैलून टाइप इसलिए रखा गया है, इसका एंड व्यू बैलून टाइप का थोड़ा दिखता है, इसलिए बैलून टाइप रख दिया गया। तो इस वीडियो में क्या है कि ये जो स्क्रैपर है, जो बेल्ट में स्क्रैपर लगे होते हैं, नॉर्मली रिटर्न साइड में लगते हैं। <coughs> रिटर्न साइड क्या है, जिस बेल्ट पर कोयला चलता है या कोई भी मटेरियल चलता है तो ऊपर वाले साइड को हम कैरिंग साइड बोलते हैं, नीचे वाले साइड से जो लौटता है बेल्ट उसको हम रिटर्न साइड बोलते हैं। तो जो जो मटेरियल ऊपर से जाता है, कोयला हो या कोई भी मटेरियल हो, जो ऊपर से जाता है और नीचे की तरफ रिटर्न होता है तो उसमें बहुत सारे मटेरियल छिपके हुए रिटर्न होते हैं पीछे में। और चूँकि बेल्ट काफ़ी लंबा होता है तो पूरे all along the belt conveyor के नीचे गैलरी में वो कोयला या जो भी मटेरियल गिरते जाते हैं और थोड़ा थोड़ा गिरते गिरते गिरते, चूँकि कंटिन्यूअस गिरते हैं, मशीन से गिरते हैं, थोड़ा थोड़ा गिरते गिरते वो पाइलअप हो जाता है, भर जाता है और इतना भर जाता है कि धीरे धीरे जो है वो ऊपर रिटर्न साइड में बेल्ट से टच करने लगता है, रिटर्न साइड रिटर्न आइडलर से टच करने लगता है, बाद में बेल्ट का ओवरलोडिंग होने लगता है। बहुत बड़ा ये दिक्कत वाला, परेशानी वाला ये जो है काम है, तो उसको सफाई करते रहना पड़ता है। लेकिन समस्या इसमें ये आती है कि जब तक वो कन्वेयर चलते रहता है सफाई का कार्य हो नहीं सकता। और चूँकि एक पाथ में ये बहुत सारे कन्वेयर होते हैं, आठ दस बारह सात जो भी है, बहुत सारे कन्वेयर होता है, depending upon the length of the conveyor and capacity of the power station. तो बहुत सारे जो कि रहते हैं, किसी भी एक कन्वेयर में कोई एक समस्या हुई तो हम उस बेल्ट का लोडिंग नहीं बढ़ा पाते हैं, उस बेल्ट का लोडिंग नहीं बढ़ाते हैं तो इंटायर सर्किट का ही लोडिंग कम बना रहता है। तो इसका मतलब इंटायर सर्किट का लोड नहीं बढ़ा पाते हैं, फुल लोड पर कन्वेयर नहीं चला पाते हैं। अगर किसी एक बेल्ट में भी प्रॉब्लम रहा तो तो उस हालत में क्या होता है कि ये जो मटेरियल हैंडलिंग प्लांट या कोल हैंडलिंग प्लांट जो है सभी समय चलाते रहने की जरूरत पड़ती है, उसको बंद करने की फुर्सत ही नहीं मिलती है। जब फुर्सत नहीं मिलती है तो अंदर में सफाई का कार्य भी नहीं हो पाता है और वो पाइलअप होते जाता है। तो इसकी समस्या को हल करने के लिए एक कन्वेंशनल टाइप का बेल्ट स्क्रैपर दिया जाता है। ये बेल्ट स्क्रैपर कहाँ लगा रहता है? जैसे बेल्ट रिटर्न होके लौटता है पीछे, वहीं पर शूट के अंदर ड्राई पुली और स्नब पुली के बीच में ये बेल्ट स्क्रैपर लगा रहता है। वो बेल्ट स्क्रैपर जो लगा रहता है वो बेल्ट में वो टच करके बनाया रहता है, टच करके लगा रहता है, ताकि वो पीछे लौटने के पहले वो कोयला जो है स्क्रैप करके उस सूट के अंदर ही गिर जाए। That was idea behind it. तो जब लौटते रहता है तो वो गिराते रहता है, तो सफाई का काम जो है बहुत कम हो जाता है, रहता ही नहीं। लेकिन प्रॉब्लम इसमें ये आती है कि जो कन्वेंशनल टाइप का स्क्रैपर है वो सीधा जो है बेल्ट के साथ जो है इंटरफियर करता है। बेल्ट के साथ इंटरफियर करता है तो जॉइंट के साथ इंटरफियर करता है। और जो एक बेल्ट में कोई लेंथ ऑफ द बॉयलर के ऊपर, सॉरी, कन्वेयर बेल्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर बड़ा लेंथ का कन्वेयर बेल्ट है तो उसमें बहुत सारे जॉइंट्स होते हैं, पाँच छः सात आठ दस कुछ भी हो सकता है। तो जब कोई ना कोई अगर जॉइंट एक ख़राब है, डिस्टर्ब है, तो हम जो है उस कन्वेंशनल टाइप के स्क्रैपर को हम लगा नहीं पाते हैं। लगा तो रहता है, उसको हम क्लियरेंस बढ़ाते हैं, ताकि गैप बढ़ाते हैं, ताकि वो बेल्ट में टच ही नहीं करे और बिना सफाई किए हुए बेल्ट चलता रहे, ताकि कोई इंटरप्शन नहीं हो, फीडिंग तो कम से कम हो जाए। अगर कोयला गिरता है तो ये आइडिया डेवलप हो जाती है धीरे धीरे। तो चूँकि इसमें कई समस्या होगी, एक तो किसी एक बेल्ट का अगर समस्या है तो पूरे इंटायर सर्किट का लोड नहीं बढ़ाते हैं। दूसरी है कि सभी कन्वेयर में छः सात आठ छः सात आठ जो है ज्वाइंट्स होते हैं, तो कोई ना कोई अगर ज्वाइंट्स डिस्टर्ब है तो वो जो कन्वेंशनल टाइप के स्क्रैपर का सबका गैप बढ़ाते हैं, क्लियरेंस बढ़ा देते हैं, ताकि वो बेल्ट में टच ही नहीं करता और सफाई नहीं होती है। तो चूँकि ये समस्या के कारण जो है करीब करीब सभी स्क्रैपर का गैप लोग बढ़ा के ही रखते हैं कि ज्वाइंट तो सेफ रहना चाहिए, क्योंकि ज्वाइंट का जब समस्या आ जाती है तो ये बहुत बड़ा काम है। <clears throat> ये तो sixteen hours to eight hours eighteen hours का एक एक ज्वाइंट में लग जाते हैं। और कोई और बड़ी समस्या हुई और टेकअप वगैरह की समस्या काफ़ी बढ़ गई तो कभी कभी चौबीस घंटे भी लग जाते हैं। ये जो है complete man power mobilisation, over time involvement is too much. तो ज्वाइंट को सेव करना तो बड़ा ज़रूरी हो जाता है। कोयला गिराने के कॉस्ट में भी ज्वाइंट को सेव करना ज़रूरी हो जाता है और फीडिंग भी इंश्योर करने के लिए। उस हालत में ये हमारा जो है कन्वेंशनल टाइप का जो स्क्रैपर है जो बेल्ट से सीधा टकराता है, या मैन्युफैक्चरर का पैड भी रहता है उसके साथ भी यही समस्या है, थोड़ी कम है बट उसके साथ भी समस्या है। वो जब काम नहीं करता है तो बेल्ट को काट करके लोग लगा देते हैं, तो उससे थोड़ी और समस्या ज़्यादा ही होती है। ये समस्या से निजात पाने के लिए कुछ रास्ता ढूंढना, क्योंकि इंटायर सी एच पी जो है कोयले से भर जाता है, कन्वेयर गैली ओवरलोडेड हो जाती है, समस्या बड़ा विकट है। तो इससे समस्या से निजात पाने के लिए हमने एक जो है बेल्ट स्क्रैपर डेवलप किया और उसका नाम रखा बैलून टाइप। उसमें क्या होता है कि हम भी जो है बेल्ट स्क्रैप से ही निकालते हैं। बेल्ट स्क्रैपर का ऊपर का तीन से चार एम एम का प्लाई निकालते हैं। तीन से चार एम एम का प्लाई निकाल करके और ऐसे मोड़ देते हैं, ऐसे मोड़ देते हैं।
हाँ ये इस तरह मोड़ देते हैं। इस तरह मोड़ दे करके, या जब इसे देखिए एंड व्यू देखिए इसका बैलून टाइप का दिख रहा है, इसीलिए इसका नाम बैलून टाइप रखते हैं। इस तरह मोड़ देते हैं। अब मोड़ करके यहाँ कन्वेंशनल टाइप के स्क्रैपर लगे रहते हैं, उसी में दोनों किनारे को पकड़ करके उसके जगह इसको फिट कर देते हैं। इसमें क्या है कि उसकी जितनी चौड़ाई है, इसे डबल चौड़ाई लेनी पड़ती है। स्क्रैप बेल्ट से ऊपर का प्लाई, रबर प्लाई सिर्फ रहता है, ले लेते हैं। अब क्या है कि इसका शेप कैसे बन जाता है, ये देखिए, ये सब ये लोहे का फ्रेम है, पहले जो पुराना फ्रेम जो उसमें लगा रहता है कन्वेंशनल में, इसी फ्रेम में यहाँ पर नट बोल्ट टाइट करने के लिए प्रोविज़न रहता है। इसी नट बोल्ट में जो कटा हुआ रबर प्लाई है स्क्रैप बेल्ट से, उसको ऊपर से जो है यहाँ पर फिट कर देते हैं। आप फिट करके और इसको नट बोल्ट टाइट कर देते हैं। नट बोल्ट टाइट करके पुराने ही जगह इसको भी फिट कर देते हैं। तो जैसे वो तो है एक किनारे किनारे टकराता है तो जॉइंट डैमेज करता है, चूँकि राउंड शेप में है, ये राउंड शेप में है, राउंड शेप में रहने के कारण जो जॉइंट को बिल्कुल टकराता नहीं है और ये जॉइंट को डैमेज नहीं करता। This is the only beauty with this balloon type belt scraper कि ये बेल्ट जॉइंट को डैमेज नहीं करता, इसका मोस्ट बेनिफिट है। और चूंकि ये राउंड शेप में है और तीन चार एम एम प्लाई कराते हैं, इसमें स्प्रिंगिंग एक्शन मिलता है, इसका लाइफ भी अच्छा मिलता है, क्योंकि जब तक पूरा कंप्लीट नहीं घिसेगा तब तक इसको ये ए, काम करते रहेगा। उसमें क्या है कि अगर अगर एक हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन चलने से उसमें गैप तो ऐसे भी हो जाता है, तो इसका लाइफ भी बहुत बढ़िया मिलता है। और यहाँ स्प्रिंगिंग एक्शन मिलता है, चूँकि रबर प्लाई का है, राउंड शेप रहता है तो बेल्ट इंटरफेयर नहीं करता है। तो ये इसका इफिशियंसी हमको बहुत बढ़िया मिलता है, इसका 90-95% इफिशियंसी मिलता है। और बेल्ट गैलरी एकदम अच्छा साफ करने लगता है, रहने लगता है। और इसे सी एच पी का ट्रमेंडस इम्प्रूवमेंट होता है for this house keeping is concern, man power involve with the house keeping is concern, availability the conveyor is concern. उसमें तो अवेलेबिलिटी इतना बैडली अफेक्टेड होता है कि हमारा कन्वेयर आउट हो जाता है, एक कन्वेयर आउट होने से पूरा एक स्ट्रीम आउट हो जाता है, फिर डबल स्ट्रीम, उसमें कुछ प्रॉब्लम हो गया तो इमरजेंसी जैसा सिचुएशन हो जाता है। तो इस तरह जो है ये इस तरह का जो है बेल्ट टाइप बैलून स्क्रैपर है, इतना अच्छा है कि इसको एक बार हमने पहले सबसे पहले 12 साइट अंडर पावर में कंपनी के लीडरशिप में 12 साइट में हमने पहली बार लगवाया। जब इसका फ़ायदा लोगों ने समझा देखा तो बड़ा लार्ज स्केल में बारह टाइप इलाहाबाद के नज़दीक जो है उसमें लगाया गया, बहुत अच्छा काम किया। उसके बाद तिरोडा वगैरह बहुत सारे प्लांट में हमने लगवाया।
और सब जगह इसका रिजल्ट हमको बहुत बढ़िया मिला। और इस चूँकि इसमें खर्च बनाने में कुछ नहीं है, ये तो लोकल बन जाता है, लोकल स्क्रैप बेल्ट से बनाता खर्च कुछ नहीं है। और इस चूँकि इसमें और एक बेटर क्या है रिजल्ट बता दूं, इसका जो सरफेस एरिया है इसका चौड़ा मिलता है, ये काफ़ी ज़्यादा सरफेस एरिया में ये टच करता है रिटर्न बेल्ट से, तो सरफेस से ज़्यादा से इसकी सफाई भी बहुत बढ़िया होती है। क्योंकि कन्फेंस कन्वेंशनल Belt scrapper में सरफेस एरिया बहुत कम टच करता है, तो उसमें सफाई भी बेटर नहीं होती है। इसमें कोई एक्सपेंडिचर नहीं बता दिया, स्प्रिंगिंग एक्शन मिलता है। तो इस तरह ये जो है इतना अच्छा है, इतना अच्छा है कि मैं इंडिया के सभी पावर स्टेशन को सलाह दूंगा कि इसको जो है इमीडिएट अपने अपने प्लांट में लगाना चालू करें, इससे ट्रेमेंडस बेनिफिट होगा। और ये बे CHP या किसी भी मटेरियल हैंडलिंग प्लांट को ये उसका जो बिल्कुल दशा दिशा सब सुधार देगा, इतना अच्छा है। खर्च कुछ नहीं है, ये लोकली फैब्रिकेटेड है और हमने इसको बहुत लार्ज स्केल में एटलीस्ट बारह साइड में लगवाया है और ये बहुत बढ़िया है। इसके साथ ही मैं अपना वीडियो ये समाप्त कर रहा हूँ और आप लोगों से निवेदन कर रहा हूँ कि इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों तक पावर स्टेशन के सभी सीनियर अधिकारी तक पहुंचाइए, ताकि सभी लोग, इंडिया के सभी लोग इससे प्रभावित हो, लाभान्वित हो सके। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।